आखिरकार हर सवाल का जवाब देकर ये वाला लास्ट सीजन हमें इतनी खूबसूरती के साथ अलविदा कहता है। नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में बात करने वाला हूँ डार्क वेब सीरीज के सीजन थर्ड की, जिसमें टोटल एट एपिसोड है और हर एपिसोड करीबन करीबन एक घंटे का, कुछ तो एक घंटे नौ मिनट, एक घंटे तेरह मिनट, यानी एक घंटे से भी ज्यादा के टाइम के हैं। बट आपको बिल्कुल भी ये पता नहीं चलेगा ये टाइम कब बीत गया, क्योंकि आप बस अपने सवालों के जवाब जानना चाहते हो कि आखिरकार ये सब चीजें शुरू कहां से हुई और इसकी एंडिंग कैसे होगी। अब वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं एक चीज उन लोगों को कह दूं कि अगर ये कोई वीडियो पहली बार कोई देख रहा है, उसने कभी भी डार्क सीरीज का कोई भी सीजन नहीं देखा है, फर्स्ट सेकंड, इसके टोटल तीन सीजन है, जिन्होंने अभी तक फर्स्ट और सेकंड नहीं देखे हैं और वो ये वाली वीडियो देख रहा है, तो मैं उनको ये कहने वाला हूँ कि भाई कोई फायदा नहीं है, यही वीडियो रोक देना, क्योंकि कुछ भी समझ नहीं आने वाला। पहले जाके इसका सीजन वन और सीजन टू देखो, और ज़्यादा जानकारी के लिए अगर आप चाहते हो तो इस सीरीज के सीजन वन और सीजन टू के रिव्यू जो इस चैनल पर अवेलेबल है उनको पहले जाकर आप देखो। उनके जो लिंक है मैंने इस डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पहले ही प्रोवाइड करवा रखे हैं, तो आप जाके पहले उन वीडियोज़ को देखें, फिर ये वीडियो देखें। बाकी जिन्होंने भी उन वीडियोज़ को देख रखा है तो उनके लिए थोड़ा सा मैं ओवरव्यू दे दूँ। यहाँ पे कुछ ऐसी फीलिंग नहीं आ रही यार कि मैं यहाँ पे टीचर हूँ, आप यहाँ पे स्टूडेंट हो और पिछली क्लास में जो पढ़ाया था मैं उसका यहाँ पे आप लोगों को ओवरव्यू दे रहा हूँ। खैर छोड़ो यार, अपने वीडियो पे आगे चलते हैं। सीजन वन जिसमें जोनस अपने पिता की सुसाइड के रीजन जानना चाहता है कि उसके पिता ने सुसाइड क्यों की, तो उसके लिए वो कैसे पास्ट में चला जाता है। और सीजन टू जहां पर वो फ्यूचर में आ जाता है और वापस अपने घर जाने के लिए उस तैयारी में लग जाता है। I know मैंने बहुत सारे लोगों के नाम नहीं लिए हैं क्योंकि यार ये सीरीज जो है मैं आपको सिंपल वे में समझाना चाहता हूँ। और अब इसका थर्ड सीजन जो हर एक क्वेश्चन का आंसर ये देता है कि इन सब चीज़ों की शुरुआत कैसे हुई और इन सब चीज़ों का अंत कैसे होगा। बहुत सारी ऐसी कम मूवीज़ या सीरीज़ है थी जिनका मैं वेट करता था, मतलब बहुत दिल से चाहता था कि यार ये वाली इसका सीरीज़ जो है इसका सीज़न कब आने वाला है या इस मूवी का नेक्स्ट पार्ट कब आने वाला है। बहुत कम थी। मैं कहूँगा कि जो वेब सीरीज़ के मामले में उसमें तो कुछ था भी नहीं। हाँ, मूवी के मामले में एक ऐसी मूवी थी जिसका मैं बहुत टाइम से वेट किया था, जिस वो थी एवेंजर की एंड गेम मूवी जो थी, उसके लिए मैंने बहुत वेट किया था, जानना चाहता था कि आगे क्या होने वाला है। और यहाँ पर सीरीज़ की बात करूँ तो अकेली एक इकलौती ऐसी वेब सीरीज़ है, डार्क इकलौती ऐसी वेब सीरीज़ है जिसका मैं दिल से चाह रहा था कि यार इसका थर्ड सीजन क्या होने वाला है। और इस सीरीज को मैं one of the best series नहीं कहने वाला, क्योंकि ये बहुतों में से बेस्ट नहीं बल्कि इससे ऊपर कुछ है ही नहीं। अगर किसी इंसान को किसी दूसरे इंसान को एक बात समझानी है तो उस बात को समझाने के लिए वो कुछ और एग्जाम्पल लेता है या फिर उसको समझाने में बहुत ज़्यादा मेहनत लगती है। बट यहाँ पे तारीफ करनी होगी डार्क सीरीज़ के मेकर्स की, क्योंकि उन्होंने इतना दिमाग का दही करने के बाद इस सीरीज़ की जो एंडिंग है वो इतनी खूबसूरती से समझा दी है कि आप लोगों को पता ही नहीं चलेगा कि यार अच्छा, सर में दर्द भी नहीं होगा कि इन सब चीज़ों के बारे में जानने पे अच्छा ये ऐसे शुरू हुआ था, इसका एंडिंग ऐसे हो रही है, बिल्कुल प्यार से आप लोगों को वो चीज़ समझा देती है। और सबसे खूबसूरत बात मुझे इस सीरीज़ की यही लगी। चलो अब कहानी की बात करते हैं, और इस चीज़ का मैं बहुत ध्यान रखने वाला हूँ कि मेरे मुंह से बिल्कुल भी स्पॉयलर्स ना निकले। तो जहां पर सेकंड सीजन खत्म होता है जिसमें मार्था मर गई है और एक अलग मार्था जोनस को लेने आती है, तो वहीं से इसके थर्ड सीजन की शुरुआत होती है। आपको कोई वेट नहीं करना पड़ेगा कि हाँ जो जहां पर सेकंड सीजन खत्म हुआ था थर्ड सीजन कहाँ पे शुरू होगा, बिल्कुल वहीं से शुरू होता है, बिल्कुल शुरुआती एपिसोड ही वही है। और यहाँ पर दिखाया गया है कि मार्था जो एक अलग एक वर्ल्ड से आई है, एक अलग पैरेलल वर्ल्ड से आई है, मतलब कि जहां पर जोनस कभी पैदा ही नहीं हुआ था। इसको सिंपल भाषा में समझाने की कोशिश करूं कि भाई मिकल जो है वो कभी गायब ही नहीं हुआ, और गायब नहीं हुआ यानी मिकल कभी आ, उसकी जो जोनस की माँ है हैना, उससे कभी उसने शादी ही नहीं की और जोनस कभी पैदा ही नहीं हुआ। तो एक ऐसा पैरेलल वर्ल्ड दिखाया गया है जिसमें जोनस कभी है ही नहीं। अब ये दो पैरेलल वर्ल्ड दिखाए गए हैं जिसमें एक में मार्था है और मार्था यहाँ पर ईवा नाम का एक जो राज करना चाहती है, जो इन सब चीज़ों को ख़त्म करना चाहती है, एक ओल्डर मार्था का रूप है यानी ईवा। और एक एक ऐसा वर्ल्ड जिसमें जो है एडम यानी जोनस जो है वो अपने वे से उन चीज़ों को ख़त्म करना चाहता है। दो अलग पैरेलल वर्ल्ड यहाँ पर दिखाने की कोशिश की है, तो जिसमें एक मार्था है जो अपने वे से एपोक्लिप्स को हटाना चाहती है और जो एडम है वो अपने वे से जो आने वाले टाइम को है वो सुधारना चाहता है। तो दोनों के दोनों लगे हुए हैं। बाकी इस सीजन की शुरुआत में मैं आप लोगों को एक सुझाव देना चाहूँगा कि आप लोग बिल्कुल भी दिमाग लगाने की कोशिश मत करना कि हाँ आने वाले टाइम में ये ऐसा होगा, अच्छा ये ऐसी चीज़ हो रही थी, बिल्कुल भी मत दिमाग लगाना, क्योंकि डायरेक्टर ने यार इतनी ज़बरदस्त तरीके से आप लोगों के सामने ये सीरीज़ पेश की है कि आप चाह कर भी अपने दिमाग का अगर यूज़ भी करोगे आप कर नहीं कर ही नहीं पाने वाले, क्योंकि यार आपको बांध देगा। आप मैंने अपने आप को यार बस वहां पे ऐसे छोड़ दिया यार, जो चल रहा है वो चल रहा है, मैं बस देख लूंगा। मैंने अपना दिमाग लगाना ही छोड़ दिया क्योंकि कोई फ़ायदा हो ही नहीं रहा था कि यार हाँ यार ऐसी चीज़ें होंगी या वैसी चीज़ें होंगी। मैं जितना दिमाग लगा रहा था सच में यार दिमाग फटने को हो रहा था। इस सीरीज़ की जितनी तारीफ़ की जाए उतनी कम है। ये जो तीनों सीज़न है इसके अंदर हर चीज़, चाहे वो डायरेक्शन हो, चाहे वो स्क्रीन प्ले हो, चाहे वो लोकेशन हो, चाहे वो मेकअप हो, ड्रेसिंग जो उसकी ड्रेसिंग डिज़ाइन है वो सब चीज़ें हो, चाहे वो डायलॉग हो, चाहे वो परफॉर्मेंस हो, हर चीज़ को इतने अच्छे तरीके से इन्होंने बनाया है कि ये आने वाले टाइम में या फिर हर एक इंसान के लिए एक इंस्पिरेशन का काम करेगा कि इंसान इतनी ज़बरदस्त चीज़ भी बना सकता है। अब जोनस का पैरेलल वर्ल्ड में जाना और वहां पर भी वही चीज़ें हो रही हैं जो उसके वर्ल्ड में हो रही थी, मतलब अब कि भाई जोनस यहाँ पे नहीं है तो यहाँ पर कुछ और लोगों के साथ वो चीज़ें हो रही हैं जैसा कि उसके वर्ल्ड में हुआ था। ये नहीं कि अब चीज़ें बदल गई हैं, अब बस ये है कि तुमने इंसान बदल दिए हैं। जोनस की जब वहाँ पर जोनस के साथ हो रहा था जो सेम टू सेम चीज़ें हो रही थी, अब वो मार्था के साथ वो चीज़ें हो रही हैं। जब ये वाला सीज़न मैं देखने बैठा था तो मैंने बस अपने मन को ये कह के बैठा लिया था कि यार जो चीज़ें हो रही हैं बस उसे होने दो, क्योंकि वो होने ही वाली हैं। हम मतलब जितना सोचने की कोशिश करूँगा कि अच्छा ये ऐसे हो जाएगी, उसका कोई फ़ायदा नहीं था। तो बस मैं ऐसे मान के बैठा था कि हाँ ये टाइम में लिखा था, हाँ ये चीज़ें होनी थी। सबसे ज़्यादा सरप्राइजिंग और सेटिस्फाई जो चीज़ जो मुझे इस सीज़न में लगी वो थी इसकी एंडिंग, जो हमें समझाई गई, बताई गई कि इन सब चीज़ों की शुरुआत कैसे हुई, इन सब चीज़ों का अंत कैसे होगा, नोहा कौन है, कहाँ से वो आया है, शार्लेट उसकी बेटी है, कैसे मतलब उसकी वाइफ कौन थी, नोहा की वाइफ कौन थी, शार्लेट की माँ कौन थी, शार्लेट वहाँ पे क्या कर रही थी, एडम यानी जोनस इतना बूढ़ा कैसे हुआ, जोनस में इतना सारा चेंजेस कैसे आया, उसकी शक्ल कैसे हो गई, सारे के सारे सवालों का जवाब ये सीजन आप लोगों को अच्छे से बिल्कुल सेटिस्फाई करके देता है। जोनस की माँ हैना का मर्डर जोनस खुद करता है, मार्था की माँ कैथरीन, कैथरीन का, कैथरीन की जो हत्या है उसका मर्डर जो है कैथरीन की माँ करती है। मतलब अब ये सोचना मत कि भाई मैंने स्पॉयलर्स दे दिए, ना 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 ना, बिल्कुल भी स्पॉयलर्स नहीं है। ये समझ लो कि एक एक समुद्र में से ये जो जो चीज़ें मैंने आप लोगों को बताई हैं वो सिर्फ और सिर्फ बूंद बराबर है, समुद्र तो बहुत बड़ा है। और इसमें लास्ट की जो एंडिंग है वो इतनी ज़्यादा इमोशनल थी यार, सच में यार आंखों में पानी आ गया था यार वो देखकर वो सब चीज़ें कि यार ऐसे भी अंत हो रहा है। सच में जो आप लोगों ने सोचा होगा कि यार इस सीरीज़ का, ये जो डार्क वेब सीरीज़ है, इस सीरीज़ का अंत ऐसा होगा, ये सीज़न थर्ड ऐसा जाने वाला है, मैं डैम श्योर हूँ कि आप लोगों ने जितना सोचा था वो कुछ भी इसमें ऐसा नहीं होने वाला है। इसमें बिल्कुल हटके चीज़ें दिखाई गई हैं। मैंने आप लोगों को बिल्कुल भी स्पॉयलर्स नहीं दिया है क्योंकि मैं नहीं चाहता कि आप लोगों का बिल्कुल भी इसमें इंटरेस्ट खराब हो। और जिन्होंने नहीं देखी है वो ये वाली सीरीज़ डार्क सीरीज़ के फर्स्ट सीज़न लेके थर्ड सीज़न तक किसी ने अगर नहीं देखे हैं तो देखो यार जाके, क्योंकि वन ऑफ द बेस्ट नहीं, ये इसे कहूँगा कि यही एक बेस्ट सीरीज़ है और इससे ऊपर कुछ है ही नहीं नेटफ्लिक्स पर, तो यही कहने वाला हूँ। बाकी नेटफ्लिक्स क्या मैंने जितनी भी वेब सीरीज़ देखी है इससे ऊपर, मतलब ये जो सीरीज़ है ये सबसे ऊपर है यार, इसके आसपास तक की कोई सीरीज़ मुझे नज़र नहीं आ रही। और साथ ही साथ ये सीरीज़ हमें ये भी समझाती है कि हम नियति के साथ कितना भी खेल लें, एक जो समय है वो चीज़ें अपने अकॉर्डिंग होके ही रहेंगी। ये नहीं कि आज हमने ये सोचा कि यार बहुत सोच समझ कर हम एक कदम उठाते हैं कि इस कदम को उठाने से ये सब चीज़ें शायद चेंज हो जाएंगी, लेकिन नहीं भाई, वो पहले से तय थी, चाह कर भी तुम उस चीज़ को नहीं बदल सकते। कितना यार ज़बरदस्त था। और लास्ट में जो इसमें दिखाया गया कि वापस वही साइकिल कैसे रिपीट हो रही है, काफ़ी टाइम से वो कितने टाइम में उसी साइकिल में फंसे हुए हैं और अब वो वक्त आ गया है कि उस साइकिल को तोड़ा जाए। अब कौन तोड़ता है, कैसे तोड़ता है, यार ये चीज़ देखने वाली है। और वाकई में जब आप ये सीरीज़ देखकर हटोगे तो एक ही बात कहोगे कि यार ये सीरीज़ कमाल की है।
मेरी तरफ से इस सीरीज़ को मैं देना चाहूँगा 10 आउट ऑफ 10 स्टार। अगर आप लोगों ने ये सीरीज़ देख रखी है, इसका थर्ड सीज़न भी देख लिया, तो प्लीज़ कमेंट करके मुझे बताना कि आप लोगों को ये सीरीज़ और ये वाला थर्ड सीज़न कैसा लगा। और अगर किसी ने नहीं देखा है, ये पूरी की पूरी सीरीज़ नहीं देखी है, तो मैं इसे स्ट्रांगली रिकमेंडेड करूंगा कि आप लोग जाके इसको देखो यार, और जानो कि काम क्या होता है, एक मास्टरपीस किसे कहते हैं। डार्क वेब सीरीज़ उसी एक मास्टरपीस का उदाहरण है। और मैं उम्मीद करता हूं कि आने वाले टाइम में भारत में भी इतनी खूबसूरत और इतनी ज़बरदस्त सीरीज़ बनाई जाए। यार कमाल का डायरेक्शन यार, कमाल के राइटर जिन्होंने इतनी बखूबी से ये सब चीज़ें लिखी हैं। खैर बस आज के लिए इतना ही था इस वीडियो में। Thanks for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।